हेलो बच्चों।
हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बड़े दिनों के बाद मुलाकात हो रही है आप लोगों से। उम्मीद कर रहा हूं कि आप लोग सब अच्छे होंगे, धांसू होंगे, खुश होंगे और साथ में खूब सारी पढ़ाई भी कर रहे होंगे। जनवरी का मंथ ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुका है, अब हमारे पास फरवरी है, मार्च है, दो महीने और हैं, उसके बाद अप्रैल तो आपका प्रिपरेशन रिवीजन में ही जाएगा। तो उस हिसाब से आज हम लोग अपने geography का लास्ट चैप्टर को शुरू करने जा रहे हैं। हिस्ट्री हम लोग पूरी कर चुके हैं और थ्योरी के एस्पेक्ट से geography का भी आज लास्ट चैप्टर जो है ये शुरू हो रहा है। इसके बाद मैं आप लोगों को पॉसिबली हर चैप्टर का वन शॉट ज़रूर दूंगा ताकि आप लोग एक ही चैप्टर एक ही वीडियो में हर चीज़ को ग्रास्प कर सकें। ठीक है, तो चलिए फिर आज के इस लेक्चर को शुरू करते हैं। मेरा नाम है Mohammad Asim, Physics Wallah foundation channel पे आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो बच्चों, आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक। अगेन एक बहुत ही ओपन टॉपिक है, काफ़ी डिस्कशन वाला टॉपिक है। चीज़ों को समझना ज़रूरी है, चीज़ों को थोड़ा सा याद करना भी ज़रूरी है। दोनों एंगल से हम देखेंगे, गवर्नमेंट की बातें करेंगे, क्या चीज़ गवर्नमेंट ने नई नई करी हुई है, उन सब चीज़ों को हम लोग देखेंगे। तो lifelines of national economy, इसके बारे में हम लोग आज बात करने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं। <clears throat> सबसे पहले ये तो हमको क्लियर होना चाहिए कि हम लोग जिस चीज़ को बोल रहे हैं lifelines of national economy, क्यों बोल रहे हैं, क्यों हम ये कह रहे हैं कि इस चैप्टर के अंदर जो चीज़ें पढ़ी जाएंगी वो लाइफलाइन है किसी भी economy के लिए, किसी भी नेशन की economy के लिए वो लाइफलाइन है। ऐसा हम लोग क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि देखिए इस चैप्टर में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं। इस चैप्टर में मैं आपको मींस ऑफ ट्रांसपोर्ट के बारे में बताने वाला हूं, क्या तरीके से ट्रांसपोर्ट हो सकता है, क्या मीडियम है, किन तरीकों से हम लोग आवाजाही कर सकते हैं, ट्रांसपोर्ट हो सकता है। और उनको हम लोग लाइफलाइन इसलिए बोलते हैं क्योंकि अगर हमारे पास ट्रांसपोर्टेशन का मेथड ना हो तो चीज़ें बहुत डिफिकल्ट हो जाती हैं। हिस्ट्री पढ़ाते वक्त मैंने आपको कई बार हिस्टोरिकली ऐसे बहुत एग्जाम्पल कोट किए थे। मैंने आपको बताया था कि 1853 में पहली ट्रेन चलती है India में, right, from Mumbai to Thane. तो उसके बाद जैसे ही वो ट्रेन चली, तो ट्रेन चलने से क्या होता है, it is not only the people जो इधर उधर ट्रैवल करते हैं, but it is also the thoughts of the people जो ट्रैवल कर रहा होता है। It is not the only the people, लोगों का कल्चर, लोगों की लाइफस्टाइल, लोगों के थॉट्स, लोगों के व्यूज, ये सब भी ट्रैवल करते हैं। तो जब मैं मान लीजिए एक जगह हूं, अब मुझे आज ट्रेन मिल गई या ट्रेन चलने लगी है, तो मैं एक जगह से दूसरे जगह जाऊंगा। जब वहां पर जाऊंगा तो वहां के लोगों से मिलूंगा, उनकी बातों को सुनूंगा, अपनी बातें बताऊंगा। तो लोगों का क्या होता है, लोग एक दूसरे को जानना शुरू करते हैं। और जब लोग एक दूसरे को जानते हैं तो इससे क्या बढ़ती है, इससे बढ़ती है यूनिटी, इससे बढ़ती है इंटीग्रिटी, इससे बढ़ती है इंडिविजुअल की डिग्निटी, ये सब चीजों में, और देश का बहुत इंपॉर्टेंट जो एस्पेक्ट है इंटीग्रेशन का। बच्चों कुछ चीजें आज हम लोग डिस्कस जो कर रहे हैं ना, ये आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आनी चाहिए। बहुत नॉर्मल बातें डिस्कस कर रहे हैं। जैसे मैं आपसे एक बात डिस्कस करना चाहता हूं, जैसे कि जो आज प्रॉब्लम है जम्मू एंड कश्मीर की, ये प्रॉब्लम क्यों रही, इस चैप्टर के थ्रू मैं आपको ये प्रॉब्लम्स भी डिस्कस करना चाहता हूं, not only the books thing, लेकिन मैं कुछ चीजें और भी डिस्कस करूंगा। वाई जम्मू एंड कश्मीर में आपको ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है लेकिन अदर स्टेट्स में देखने को नहीं मिलती है। एक बड़ा रीजन है बच्चों, वहां पर lack of, lack of transportation services, lack of transportation services. अभी तो मैं खाली आपको चैप्टर की भूमिका बना रहा हूं, आपको कुछ चीजें यहां से समझ में आनी चाहिए। मैंने क्या बोला, जम्मू कश्मीर में प्रॉब्लम क्यों थी, ट्रांसपोर्टेशन सर्विस नहीं है। अब रीजन क्या है देखिए, आपको पता है, यहां से you will go, if you are travelling from Delhi तो आप जाओगे सीधे, यहां से पहुंचोगे जम्मू, जम्मू से you will go Katra, तो till Jammu you can go by train, उसके बाद till Katra also you are going, Katra के बाद सॉरी not Katra, Jammu के बाद you, you are going Srinagar. तो आप श्रीनगर जाते हो तो जम्मू से जो श्रीनगर का रास्ता है, road, that is approximately I guess 300 kilometres, लेकिन उसको ट्रैवल करने में लगता है 9 घंटे 12 घंटे। और उसका रीजन ये है कि जो टेरेन है, जो रोड्स हैं, बहुत डिफिकल्ट हैं, और ऊपर से अगर सर्दियों की बात करें तो वहां पर रास्ते बंद हो जाते हैं। तो चूंकि जम्मू एंड कश्मीर क्या हो जाता है, जम्मू एंड कश्मीर एक तरीके से कट ऑफ हो जाता है। कट ऑफ किससे? रेस्ट ऑफ द India से। कश्मीर एकदम कट ऑफ हो गया। क्या हो रहा है कश्मीर में पता ही नहीं, क्यों बर्फ पड़ गई है, तो ला वहां के लोग यहां आ रहे हैं ना यहां के लोग वहां जा रहे हैं। तो जब इस तरह का कम्युनिकेशन गैप बन जाएगा, ट्रांसपोर्टेशन गैप बन जाएगा, तो डेफिनेटली वहां के लोग अलग हो जाते हैं, आइसोलेटेड फील होने लगते हैं, है ना। और अगर ट्रांसपोर्ट सर्विसेज बेस्ट है हमारे पास, तो वो आप थ्रू आउट द ईयर आवाजाही कर सकते हो उस पर्टिकुलर जगह पे। और जब आप वहां आते जाते रहते हो तो it is not only the people, बल्कि लोगों के साथ न्यूज, उनके साथ व्यूज, कल्चर, रिलीजन, ठीक है, पॉलिटी, economy, सब फ्लो होती है, होती है कि नहीं? तो देखिए अभी क्या हो रहा है, Indian government is continuously working for Jammu and Kashmir. Jammu and Kashmir के इंटीग्रेशन के लिए लगातार लगातार हमारी जो गवर्नमेंट है वो यहां पर कोशिश कर रही है। In fact the areas of Ladakh, जो यूनियन टेरिटरी ऑफ लद्दाख है, ठीक है, उसको भी यहां पर अब कनेक्ट करने की कोशिश की जा रही है। मनाली से देखिए क्या किया गया है, रोहतांग पास के बगल से एक टनल बना दी गई है, क्योंकि रोहतांग पास था, मैं बता दे रहा हूं आपको, सपोज दिस इज मनाली, तो मनाली से जब आप निकलते थे ना ऐसे, तो यहां पर ये ऐसे रोड जाती थी, यहां पर आपका खूब सारा ये एरिया जो था, ये पूरा आपका रोहतांग का जो रोहतांग पास है, रोहतांग वो पास यहां से पास ये निकलता है। तो जब भी हम लोगों को जाना होता था मनाली से टुवर्ड्स लेह, तो हम लोगों को इस पास को क्रॉस करना पड़ता है। सर्दियों के मौसम में ये प-, ये पास पूरा बंद हो जाता है बर्फ की वजह से। तो देखिए यहाँ के लोग और यहाँ के लोग डिस्कनेक्ट हो गए। लेकिन अब गवर्नमेंट क्या कर रही है, गवर्नमेंट ने इस पर्टिकुलर जगह से थोड़ा डाइवर्ट होके यहाँ पर उसने एक टनल क्रिएट करी है, टनल, ठीक है, और उस टनल को वो यहाँ पर जोड़ रहा है। तो बेसिकली ये जो टनल बनाई गई है, इससे क्या होगा कि हम ऑल वेदर, मतलब हम हर वक्त ऑल वेदर हम मनाली को कनेक्ट कर सकते हैं लेह से। है कि नहीं ये इंपॉर्टेंट चीज? तो देखिए कैसे हुआ। आप देखिए मान लीजिए ये कनेक्टिविटी बन गई, तो यार ये बताइए इस कनेक्टिविटी से क्या हुआ, हमारे गुड्स एंड सर्विसेज जो हैं, गुड्स और सर्विसेज जो अभी तक खाली गर्मियों के मौसम में जाते थे, अब हम लोग इसको सर्दियों तक पहुंचा पाएंगे। तो economy बढ़ेगी कि नहीं बढ़ेगी? अभी मान लीजिए जम्मू एंड कश्मीर को हटा दीजिए अगर, तो हमारे यहाँ देश में डिमांड होगी कोई पर्टिकुलर चीज़ की, लेकिन मान लीजिए जम्मू एंड कश्मीर इंक्लूड हो गया तो इतने लोग भी तो इंक्लूड हो गए। जब उतने लोग इंक्लूड हो गए तो डिमांड बढ़ जाएगी कंट्री के अंदर। कंट्री के अंदर डिमांड बढ़ेगी तो economy का प्रोडक्शन, economy में क्या होगा, प्रोडक्शन बढ़ेगा, प्रोडक्शन बढ़ेगा तो हमारी national economy और अच्छी हो जाएगी। तो बेसिकली मैं यहाँ बताना जो चाह रहा हूँ वो ये कि ट्रांसपोर्टेशन बहुत इंपॉर्टेंट होता है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। इमेजिन करिए लाइफ विदाउट ट्रांसपोर्टेशन सर्विसेज। सोचिए पहले के लोग कैसे होते थे, बुलक कार्ट चलती थी खाली, एक जगह से दूसरे जगह जाने के लिए सोचना पड़ता था। लेकिन आज के टाइम पे बिकॉज ऑफ द ट्रांसपोर्टेशन तुरंत चीजें हो जाती है, तुरंत। और उसकी वजह से क्या हुआ है, उसकी वजह से you will find something like integration बढ़ गया है, इंटीग्रेशन, यूनिटी बढ़ गई है, है कि नहीं भाई? यही तो यहां पर हुआ है जम्मू कश्मीर के केस में। अच्छी रोड्स ले आओ, अच्छी कनेक्टिविटी कर दो ट्रेन की, रोड्स की, तो अभी जो लोग सोचते हैं यार कश्मीर से जम्मू जाना है बहुत टाइम लगेगा, 300 किलोमीटर है, वो फिर तुरंत पहुंचने लग जाएंगे। दिल्ली से आगरा इज 200 kilometres and because of the Yamuna expressway वहां पर आपको मात्र लगता है डेढ़ घंटा, वन एंड हाफ आवर्स में यू रीच 200 किलोमीटर्स, इतनी अच्छी रोडें हैं। तो लोगों को सोचना नहीं पड़ता कि दिल्ली से आगरा जाने में। वैसे ही जब you will get a road connectivity between Jammu and Kashmir and other parts of India, तो जम्मू कश्मीर लोग बहुत जल्दी जाने लगेंगे, पहुंचने लगेंगे और वहां के लोग इंटीग्रेट हो जाएंगे। तो जो टेररिस्ट एक्टिविटीज वहां होती हैं, क्यों होती हैं? क्योंकि वहां लोगों तक चीजें पहुंची नहीं है, economy वहां तक पहुंच नहीं पाई है। क्यों? बिकॉज ऑफ आर्टिकल 370। 370 था तो वहां पर कोई बाहर की फर्म, बाहर की कंपनी जम्मू कश्मीर नहीं जा पाती थी। 370 इज एलिमिनेटेड, हटा दिया गया है इसको। अब वहां पर प्राइवेट कंपनी पहुंचेगी, प्राइवेट कंपनी पहुंचेगी तो क्या होगा, वहां प्रोडक्शन होगा, वहीं के लोगों को नौकरी मिलेगी, वहीं के लोगों की नौकरी मिलेगी। जब वो बेचारे काम कर रहे होंगे अच्छे से बैठ के, है ना, जब वो नौकरी में जाएंगे तो there will be no chaos.
जो आज आप देखने को मिलता है कि पत्थर मार रहे हैं लोग, ये कुछ नहीं होगा। एजुकेशन प्रोवाइड करिए, एजुकेशन। तो these transportation network से, ट्रांसपोर्ट से हर चीज कनेक्टेड है। मेरा कहने का मतलब ये हो रहा है, ट्रांसपोर्टेशन जो होता है ये एक तरीके से लाइफ लाइन इसको बोला जाता है। और लाइफ लाइन होने का कारण ये है इसका, क्योंकि यही चीज है जो आपको हर जगह एजुकेशन प्रोवाइड करेगी, यही चीज है जो आपको यहाँ पर गुड्स प्रोवाइड करेगी, ठीक है, यही चीज है जो आपको कंट्री के अंदर यूनिटी बनाए रखती है, ठीक है। दस चीजें जो है वो ट्रांसपोर्ट से ही जुड़ी होती है। तो बेसिक हमारा अंडरस्टैंडिंग जो चैप्टर का है वो आप समझ पा रहे हैं कि कितना इंपॉर्टेंट होता है, कितना इंपॉर्टेंट। मैंने कई बार एक एग्जाम्पल कोट किया है और मैं आज फिर से एक बार कोट कर देता हूं। देखिए 1853 में, ठीक है, हमारी इंडिया में पहली ट्रेन चलती है, फर्स्ट ट्रेन कौन सी चली थी? मुंबई से थाने, ठीक है। अब यार ये बताइए आप, मुंबई से थाने ट्रेन चलती है पहली, और देखिए विद इन फोर ईयर्स 1857 में फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस हो जाती है, फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस हो जाती है। तो देखिए हुआ क्या, इससे पहले ये वॉर क्यों नहीं हुई? फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस 1857 में क्यों दिखता है? इसका बहुत हद तक रीजन है 1853, क्योंकि इससे पहले हमारे यहाँ ट्रेन नहीं थी। जब ट्रेन नहीं थी तो लोगों की आवाजाही नहीं होती थी। ब्रिटिशर्स अगर बंगाल को मार रहे हैं तो बंगाल पिट रहे हैं, लेकिन हैदराबाद को पता ही नहीं चलता था कि बंगाल को मारा जा रहा है, ठीक है ना। जब ट्रेन चली तो बंगाल वाले हैदराबाद आने लग गए, तो हैदराबाद वाले से बताया, अरे भैया मारते हैं ये लोग। हैदराबाद वाले बोले तुमको ही मार रहे हैं? बोले हमको भी मार रहे हैं। तो जब ट्रेनें चली तो बेसिकली लोग इधर से उधर जाना शुरू किए, और जब लोग जाना शुरू किए तो लोगों को पता चला कि ब्रिटिशर सबको मार रहे हैं। तो इससे यह हुआ कि हर आदमी के बीच में कम्युनिकेशन बढ़ गया। कम्युनिकेशन बढ़ने से क्या हुआ? यूनिटी आ गई। वही मैं चीज आपको समझा रहा हूं कि these things are very important. तो देखिए फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस होने का कितना बड़ा रीजन है 1853। क्यों चार साल के अंदर आपको वॉर देखने को मिलती है? इसीलिए देखने को मिलती है क्योंकि लोगों के अंदर यहां के बाद देयर वाज अ शिफ्ट। लोग अब एक दूसरे की बात को जानने लग गए थे, समझने लग गए थे। अभी तक लोगों को पता ही नहीं था देश में चल क्या रहा है, क्योंकि एक कोने में क्या हो रहा है दूसरे कोने के लोग जानते ही नहीं थे, जा ही नहीं पाते थे वहां तक। तो आर यू गेटिंग? तो बेसिकली लाइफ लाइन मैं क्यों बोल रहा हूं, चैप्टर पे अगर हम वापस आए, चैप्टर को थोड़ा आपको मैंने भूमिका बनाई है कि हम लाइफ लाइन क्यों बोलते हैं उसको। तो लाइफ लाइन बोलने का रीजन यहीं पर यह होता है कि हर चीज ट्रांसपोर्ट सेक्टर का हर चीज एक तो यहां पर जुड़ी होती है with the other aspects of the economy. चाहे वो ट्रांसपोर्ट है, भाई ट्रांसपोर्ट एजुकेशन स्कूल बना दिया आपने अच्छे अच्छे बड़े बड़े, ट्रांसपोर्ट नहीं है, बच्चा स्कूल कैसे जाएगा? दुकानें खोल दी, अब वहां गुड्स किसानी कर रहा है किसान, लेकिन जो उसकी फसल हो रही है वो फसल अब इंडस्ट्री तक कैसे जाएगी अगर ट्रांसपोर्ट नहीं होगा? ट्रांसपोर्ट होना चाहिए ना। बड़े बड़े तेल आ गया इंपोर्ट होके मुंबई में पहुंचा शिप के जरिए, अब तेल को आप दूसरे देशों के पार्ट में कैसे ले जाओगे? भाई ट्रांसपोर्ट से, या तो roadways है, या तो रोड से ले जाओगे, या तो रेलवे से ले जाओगे, यही तरीका है।
है कि नहीं? तो हम लोग बेसिकली यहाँ पर जो आज इस चैप्टर को पढ़ रहे हैं वो है ट्रांसपोर्ट्स को लेकर, जहाँ पर हम इनको लाइफलाइन बोलते हैं। लाइफलाइन है ये हमारे national economy की, ठीक है। आई होप ये चीज़ आपको समझ में आ गया। तो बेसिकली हम लोग आज जो बात करने जा रहे हैं वो है यहाँ पर means of transport. Means of transport किस तरह से हमारा, क्या चीज़ हमारी national lifelines, lifeline हो जाएगी, वो हो जाएगी ट्रांसपोर्ट सेक्टर। तो इसको मैं डिवाइड कर रहा हूं आपके लिए इन थ्री पार्ट्स, ठीक है। बहुत सिंपल है ये तो। एक होता है देखिए सिंपली roadways, सॉरी लैंड हो गया भाई, या तो आप लैंड से ट्रैवल कर रहे होंगे, या आप वाटर से ट्रैवल कर रहे होंगे, या आप एयर से ट्रैवल कर रहे होंगे। तो पहला हो गया यहाँ पर लैंड, दूसरा हो गया आपके लिए वाटर, और तीसरा हो गया आपके लिए एयर, ठीक है। अब मैं लैंड को बेसिकली यहां पर तीन पार्ट्स में डिवाइड कर देता हूं। ये भी बहुत सिंपल है भाई, या तो लैंड पे क्या होता है, रोड्स होती हैं, ठीक बात है, जिसको हम बोलते हैं roadways. फिर होता है यहां पर रेलवेज, एक और होता है दैट इज पाइपलाइन। पाइपलाइन के थ्रू भी यहां पर आप बहुत सारी चीजें होती हैं, बहुत सारी जैसे पाइपलाइन के जरिए चीजें जो है इंडिया लाई जाती है। फॉर एग्जांपल ऑयल लाया जा रहा है, ठीक है, ईरान से ऑयल आ रहा है, टाइप एक प्रोजेक्ट चल रहा है तापी, ठीक है ना, तो उसके जरिए यहाँ पर ऑयल ला रहे हैं पाइपलाइन के थ्रू, ये सब चीजें होती हैं, ठीक है। तो लैंड हो गया। वाटर की बात करेंगे अगर हम, वाटर, तो या तो वाटर इनलैंड होता है, इनलैंड वाटरवेज, ठीक है, इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। इनलैंड वाटरवे होता है, या फिर आप देखोगे इसको बोलते हैं ओवरसीज। देखिए ओवरसीज लिख लीजिए, इनलैंड हो गया और फिर दूसरा हो गया ओवरसीज, यानी एक तो आपकी कंट्री के अंदर ही चीजें चल रही होंगी, एक आप समुंदर के जरिए बाहर बाहर ले जा रहे हैं दूसरे देशों में, ओवरसीज हो गया, ठीक है। उसके बाद आप देखेंगे एयर की बात करूं तो एयर में यहां पर क्या आएगी, दो चीजें आएगी। एक तो होता है डोमेस्टिक एयरपोर्ट, डोमेस्टिक एयरवेज, जो एयरवेज समझ रहे हैं हवाई जहाज से चलने वाली चीजें, या वो आप डोमेस्टिकली चलती हैं यानी कंट्री के अंदर ही अंदर उड़ेंगी। एक होती है इंटरनेशनल, जो कंट्री से बाहर भी जाती है, इंटरनेशनल, ठीक है। और इंपॉर्टेंटली अगर मैं डोमेस्टिक की बात बताऊं आपको, तो डोमेस्टिक के भी यहां पर दो तरीके हो सकते हैं, दो तरीके की डोमेस्टिक फ्लाइट्स हो सकती हैं। एक होती है देखिए पब्लिक अंडरटेकिंग्स, पब्लिक, पब्लिक अंडरटेकिंग्स, ठीक है। एक होती है यहां पर प्राइवेट अंडरटेकिंग।
मतलब पब्लिक अंडरटेकिंग मतलब जो सरकार के अंदर होती हैं, जैसे अपनी एयर इंडिया की फ्लाइट्स हो गई, ठीक है, एयर इंडिया हो जाता है अपना, ठीक है। अपार्ट फ्रॉम प्राइवेट में आइए तो जैसे आपका हो गया विस्तारा हो गया, विस्तारा हो गया, यू हैव इंडिगो, ठीक है। तो ये सब चीज़ें यहाँ पर आती हैं। तो आज मैं इस लेक्चर में आपके साथ बेसिकली जो डील करने जा रहा हूँ वो डील करूँगा मैं आपके साथ लैंड ट्रांसपोर्ट को। अब ये आप फ्लो चार्ट बना लीजिए क्योंकि अगले आने वाले चैप्टर्स में मैं यही फ्लो चार्ट आपके साथ रिपीट करूँगा, ठीक है। तो ये लैंड, इसके बारे में मैं आपके साथ डिटेल डिस्कस करूँगा एंड that to मैं आपके साथ आज सिर्फ roadways को लेकर बात करने वाला हूँ, roadways इसी को लेकर आज बात करूँगा, ठीक है। चैप्टर ज़्यादा बड़ा है नहीं, आज थोड़ा स्लो चलेंगे हम लोग क्योंकि थोड़ा सा हमको भूमिका और अच्छे से समझना है चीज़ों को, फिर उसके बाद हम लोग चीज़ों पे स्विच कर लेंगे आराम से, ठीक है। जल्दी जल्दी हो जाएगा, ज़्यादा दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। पहले तो मैं आपको ये बता देता हूँ, आज रेलवेज को नहीं पढ़ाऊंगा, लेकिन मैं ये जरूर बताना चाहूंगा कि रेलवेज के सामने roadways को प्रेफरेंस क्यों मिलता है, क्यों कहते हैं कि roadways is a more better means of transport than railways. देखिए ऑब्वियसली रेलवेज के अपने फायदे होते हैं, लेकिन रेलवेज roadways को थोड़ा सा एज यहां पर क्यों मिल जाता है, देखते हैं। चलिए, तो growing importance of growing importance of roadways, क्या यहां पर रीजन है, इसको हम लोग देख लेते हैं। इसको मैं यहां पर लाइन खींच दे रहा हूं, ओहो, ठीक है। चलिए देखिए जरा, लिख लीजिए कुछ पॉइंट सीधे सीधे, यही आपको एग्जाम में लिख के आएगा, अगर लिख देना, अगर सवाल आ जाता है क्यों roadways ज़्यादा इकोनॉमिक ज़्यादा बेटर है फ्रॉम दी रेलवेज, ये पॉइंट लिखने हैं। पहला चीज़ ये है कि जो कॉस्ट की बात करूं आपसे मैं, कॉस्ट ए कॉस्ट कॉस्ट कम होती है, यानी roadways की जो कॉस्ट होती है roadways की, वो कंपैरेटिवली आपको कम देखने को मिलेगी इन कंपैरिजन टू रेलवेज, इनकी ज़्यादा होती है। इस वजह से भी जो है हम लोग यहाँ roadways को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं। दूसरी बात यह है कि रोड्स कैन ट्रांसफर्स, आप देखिए roads can transfers comparatively more dissected and undulated topography. क्या मतलब हुआ, जो roadways है, roadways कैन ट्रांसफर्स, मतलब आप देखेंगे कि roadways ज़्यादा ट्रांसफर्स कर सकता है, यानी आपको ट्रांसफर्स कैसे होती हैं भाई, देखिए डाइसेक्शन, पैरेलल लाइन पढ़ी थी आपने कि दो लाइन जा रही हैं, डाइसेक्ट कर, ऐसे डाइसेक्ट कर दिया, तो this is more with the road roadways, ठीक है। तो roadways कैन ट्रांसफर्स ज्यादा टोपोग्राफी, ठीक है, मोर टोपोग्राफी, मतलब जितनी भी टफ टोपोग्राफी है उसमें आपको देखेगा कि रेलवेज जो है वो आराम से चल रहा है, ठीक है।
आई होप ये चीज आपको क्लियर हो गई, ठीक बात है। तीसरा चीज ये है कि रोड्स आपको हिमालय में भी मिलेंगी, हायर स्लोप्स में, हिमालय में भी आपको रोड्स देखने को मिल जाती हैं, ठीक है, हायर स्लोप्स, बट रेलवेज आपको यहां देखने को नहीं मिलेगा। हायर स्लोप्स, हिमालयाज, यहां पर आपको रोड्स देखने को मिलेंगी, इसलिए एक बार कहते हैं कि रोड्स का इंपॉर्टेंस ज़्यादा है रेलवेज से, ठीक है। उसके बाद point number D, very important now, and that is कि इकोनॉमिकल होता है roadways, बहुत इंपॉर्टेंट है। आप देखोगे कि जो roadways है that is more economical in the sense, economical in the sense कि इकोनॉमिकल फॉर फ्यू पीपल। कुछ लोग रोड आपको इससे प्रेफर करेंगे कि हम रोड से जाएं, ठीक है, it is more more economical. Railways में it is a bit comparatively थोड़ा महंगा ज़्यादा होता है रेलवेज, ठीक है, लेकिन roadways इकोनॉमिकल होता है बहुत सारे लोगों, economical for few. I hope ये क्लियर हो गया आपको, ठीक है। उसके बाद roadways में एक बेस्ट ऑप्शन होती है and that is door to door service, है कि नहीं भाई? roadways हैं तो आपको डोर टू डोर सर्विस हो सकती है, एकदम घर तक आपके सामान आ जाएगा, राइट और नॉट? अपार्ट फ्रॉम दैट आप देखोगे कि not only this but the cost of loading and unloading is also very low, because door to door service होती है। सो यहां पर क्या होगा, कॉस्ट ऑफ जो लोडिंग है सामान की, जो सामान लोड होता है और जो अनलोड होता है, उसकी कॉस्ट क्या होती है, लो होती है। तो आई होप ये आपको क्लियर हो गया। इसके अलावा इंपॉर्टेंटली यहां पर क्या होता है कि जो फीडर होता है, it is a feeder to other modes of transport, very important. देखिए फिर से मैं क्या बोल रहा हूं, feeder to other modes of transport. कहने का मतलब यह हुआ कि अभी बताऊं क्या हो रहा है कि जैसे पहले आप रोड से कहीं जा रहे हैं, ठीक है, तो कभी-कभी क्या होता है कि वो रोड से फॉर एग्जांपल कुछ सामान लद जाता है, फिर वो सामान रोड के थ्रू जाता है ट्रक से, और ट्रक के बाद फिर उसको ट्रेन में लाद दिया जाता है, फिर ट्रेन उसको लेके जाती है। तो बेसिकली और जहां ट्रेन पहुंचती है वहां ट्रेन उसको अनलोड कर देगी और फिर से वो सामान रोड से जाता है। तो रोड बेसिकली एक तरीके का फीडर होता है for other modes of transport, other modes of transport को फीड करता है, क्योंकि देखिए रेलवे कनेक्टिविटी हर जगह नहीं है आपकी, लेकिन रोड्स हैं, रूरल एरियाज तक रोड्स हैं आपकी, गांव-गांव तो आपके स्टेशन नहीं है ना। तो अब मान लीजिए किसान है, अब किसान ने कुछ अनाज पैदा किया, वो रोड से एक बार आ जाएगा ट्रक में भर के एक जगह तक, उसके बाद you can transfer it from the with the help of railways इधर उधर। तो अभी देखिए रिसेंटली क्या हुआ है कि गवर्नमेंट ने यहां पर किसान रेल भी चलाई है, किसान रेल।
अब देखिए जरा किसान रेल मतलब ट्रेन चल रही है और उस ट्रेन में इंसान नहीं जाएगा या किसान नहीं जाएगा, उसमें जो किसान ने सामान उगाया है, वेजिटेबल्स, ये सब चीजें ट्रेन में जाएंगी। और जहां जहां जैसे जैसे स्टेशन आएंगे, जहां सामान की रिक्वायरमेंट है वहां उतार दिया जाएगा, वहां से उसको वो कर लेंगे, लोड कर लेंगे। तो इंडिया में दो ट्रेनें किसान रेल चल चुकी हैं अभी रिसेंटली, रिसेंट बता रहा हूं आपको, एकदम रिसेंट, अभी इंडिया में चली है रिसेंटली ये ट्रेन। तो पहले क्या हुआ, पहले वो चीज़ें जो है ट्रक में भर के लाई गई, ट्रक से उठा के भाई क्या होता है, कहीं कहीं रोड्स बहुत अच्छी, कनेक्टिविटी बहुत अच्छी है, तो गवर्नमेंट ने अभी प्लान ये किया है कहीं कहीं रोड्स कनेक्टिविटी बहुत ज़्यादा अच्छी होती है, तो पहले क्या कर रहे हैं, सामान को रोड्स में भर उसमें ट्रकों में भर देते हैं। तो जहां तक रोड अच्छी है और एकदम एकदम रिमोट एरियाज तक है, यानी एकदम रूरल एरियाज तक रोड है, तो वहां पर सामान रोड से जाता है। और फिर वहां के बाद जब लगता है कि नहीं यहाँ से ज़रूरी है कि हम सामान अगर मान लीजिए शिप से ले जाएं, तो उसको शिप में लोड कर दिया जाता है। तो मुंबई से गोवा सामान जल्दी आ जाता है, सस्ते में आ जाता है, क्योंकि वाटरवेज सबसे सस्ता होता है, है ना। कोई रोड बनाने का खर्चा नहीं है, कोई पानी बनाने का खर्चा नहीं है, सब चल रहा है वहाँ बढ़िया एकदम। तो ये भी होता है, है ना। तो एक तरीके से जो roadways है, ये ट्रांस जो फीडर है roadways, वो एक तरीके से लिंक बनता है अलग मोड्स ऑफ ट्रांसपोर्ट के लिए भी। I hope ये पॉइंट आपको यहाँ क्लियर हो गया। तो ये चीज़ आप जरूर याद रखिएगा, ये आपके एग्जाम में आ सकता है कि ग्रोइंग इंपॉर्टेंस क्या है roadways की इन कंपैरिजन टू रेलवेज। तो ये पांच छह पॉइंट आपके लिए सफिशिएंट हो जाएंगे, ठीक है। मूविंग अहेड अब हम बात करते हैं टाइप्स ऑफ रोड्स के बारे में। तो टाइप्स ऑफ रोड्स में बेसिकली हमारे पास छह तरीके के क्लासिफिकेशंस होते हैं, सिक्स कैटेगरीज, ठीक है। अब मैं थोड़ा सा आज आपके लिए इस पीपीटी फॉर्मेट में लेके आया हूं, और इसका रीजन ये है कि कुछ चीज़ों को खाली आपको याद रखना है। जैसे फॉर एग्जांपल पहला क्लासिफिकेशन हो गया गोल्डन क्वाड्रिलैटरल। गोल्डन क्वाड्रिलैटरल, अब जैसा कि नाम से पता चल रहा है क्वाड्रिलैटरल मतलब क्या होता है, चार। और गोल्डन क्यों बोल रहे हैं इसको, क्योंकि वो जिन जगहों को ऐसे कनेक्ट कर रहा है that is very very important for the national economy. तो यहां पर गोल्डन क्वाड्रिलैटरल के तहत यहां क्या हो रहा है कि जो चार शहर हैं मेट्रोपॉलिटन, दिल्ली, कोलकाता, मुंबई और यहां पर जो चेन्नई, ये चार शहरों को इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के तहत, that is called as golden quadrilateral project, इसके तहत यहां पर इन चार सिटीज को जोड़ा जा रहा है, जोड़ा गया है बेसिकली। तो Delhi, Kolkata, Mumbai and Chennai, very very important, इसलिए आपको ये जरूर याद रखना है, ठीक है। तो ये उनको जोड़ने से क्या हुआ कि बेसिकली ये जो जोड़ा है तो it is it is connecting major industrial, agricultural and cultural centres of India, very very important, ठीक है। तो चार मेट्रो सिटीज को कनेक्ट करने वाला ये प्रोजेक्ट बहुत इंपॉर्टेंट हो गया। मैं आपको दिखा दे रहा हूं कि गोल्डन क्वाड्रिलेटरल में कैसा दिख रहा है। देखिए, I hope आपको ये पिक्चर दिख रही है, नहीं दिख रही है तो थोड़ा सा आपको जूम कर देता हूं, थोड़ा सा यहां पर I hope ये रेड कलर दिखेगा इसमें। देखिए जरा, ये आपको दिख रहा है, ये है पर्टिकुलर, ये है हमारा न्यू दिल्ली, ठीक है। ये है हमारा, देखिए यहां से ये कनेक्टिविटी बनी है, ब्लू लाइन बनी हुई है, ये है मुंबई, और फिर मुंबई के बाद ये है हमारा चेन्नई, एंड फिर उसके बाद ये है हमारा कोलकाता। तो I hope ये चारों पॉइंट्स आपको यहाँ पर दिख रहे होंगे। ये लाइन जो है जा रही है ब्लू लाइन, सी न्यू दिल्ली चली, it is connecting Jaipur, Udaipur, Gandhinagar, Ahmedabad, Vadodara, Surat and then Mumbai. तो दिल्ली मुंबई तो ऐसे कनेक्टेड है, ठीक है ना। फिर मुंबई से आप अगर चेन्नई आना चाहते हैं तो it is connecting Mumbai, Pune, then you will reach Bangalore and then finally Chennai, Bangalore Bengaluru. Chennai से आपको जाना है कोलकाता, तो चेन्नई के बाद Vijayawada, Visakhapatnam, you will see Bhubaneswar, Cuttack and then Kolkata. और कोलकाता से आपको नई दिल्ली कनेक्ट करना है तो ये तो रास्ता बहुत ही फेमस रास्ता है। नई दिल्ली से आप चलोगे तो आप पहुंचोगे Mathura, Agra, then you reach Gwalior, sorry Agra, then you reach Kanpur, ठीक है। कानपुर के बाद you reach Allahabad, Banaras, all this area, मतलब ये पूरा ऐसा एरिया ऐसे निकल जाता है कोलकाता का। तो ये हमारा, इसको हम लोग बोलते हैं golden quadrilateral, this is called as golden. ये चार, आप ये चार सिटीज जरूर याद रखिएगा, कौन कौन से इसमें सिटीज यहां पर इन्वॉल्व है। अब यहां पर एक चीज और है, अब हमारे यहाँ क्या है कि बहुत सारे कॉरिडोर्स बनाए जा रहे हैं, कॉरिडोर्स रोड्स के, नॉर्थ से लेकर साउथ तक का कॉरिडोर बना हुआ है। जस्ट सी, मैं आपको दिखा दे रहा हूं, देखिए ये एक जगह आपको दिख रही है यहां पर श्रीनगर, I hope आप इसको देख पा रहे होंगे। ये है जगह श्रीनगर, श्रीनगर से यहां पर लेकर एक है यहां जगह कन्याकुमारी, ये दोनों के नाम सुने होंगे आपने। तो श्रीनगर से कन्याकुमारी तक एक रोड पूरी ऐसे निकली है और वो कुछ ऐसे निकलती है, श्रीनगर से कनेक्ट करती है, यहां पर आएगी Chandigarh, Delhi and it will reach Jhansi. Very very important, मैं जगह का नाम लिख रहा हूं, that is Jhansi. ये आपको जगह पड़ती है उत्तर प्रदेश में, don't get confuse कि ये मध्य प्रदेश में है, एकदम यूपी एमपी के बॉर्डर पे है ये जगह, ठीक है। तो एक जगह पड़ती है झांसी। तो श्रीनगर से जब ये चलता है नॉर्थ, हम किसकी बात कर रहे हैं आपसे भी, हम बात कर रहे हैं north south corridor, north south corridor. तो ये कॉरिडोर चलता है हमारा फ्रॉम श्रीनगर, फ्रॉम श्रीनगर से लेकर कन्याकुमारी तक, श्रीनगर से कन्याकुमारी। एक तो ये हो गया नॉर्थ साउथ कॉरिडोर। फिर एक कॉरिडोर और है and that is east west corridor, east west corridor. और ये जाता है हमारा, मैं दिखा दे रहा हूं आपको, this starts from Porbandar. पहले हम वेस्ट की बात करें अगर, तो वेस्ट में या ईस्ट की बात करें तो ये शुरू होता है सिलचर से, सिलचर, और सिलचर से ही जाता है बच्चों टिल पोरबंदर।
पोरबंदर, ये है हमारा ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर। तो नॉर्थ साउथ कॉरिडोर क्या है हमारा? फ्रॉम श्रीनगर से लेकर कन्याकुमारी तक, ये है हमारा क्या? नॉर्थ साउथ कॉरिडोर। और हमारा ईस्ट वेस्ट, ईस्ट ये है आपको सिलचर मिलेगा, सिलचर से एक रोड कनेक्ट होती है टिल पोरबंदर, और ये है हमारा ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर। तो एक सवाल पूछा जाता है कि ये नॉर्थ साउथ और east west corridor, north south और ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर ये कहां पर इंटरसेक्ट करते हैं, ये कौन किस पॉइंट पे इंटरसेक्ट करते हैं? तो वो जगह जहां पर ये इंटरसेक्ट करते हैं it is called as Jhansi. याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि north south and east west corridor intersects, intersects at, याद रखिएगा झांसी, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। और याद रखने के लिए याद रखिएगा कि मैं झांसी का रहने वाला हूं, मैं खुद झांसी का रहने वाला हूं। सो फ्रॉम मेरे घर के बहुत पास है ये जगह जहां मैं देखता हूं कि ये दोनों हाईवेज, एक नॉर्थ साउथ हाईवे कॉरिडोर और एक ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर जो है ये इंटरसेक्ट होते हैं मेरे घर के पास, हार्डली दो किलोमीटर के डिस्टेंस पे होगा मेरे यहाँ से, या चार किलोमीटर के डिस्टेंस पे होगा ये जगह, यहाँ पर ये दोनों चीज इंटरसेक्ट करते हैं। बच्चों ये सवाल, ये सवाल उत्तर प्रदेश के पीसीएस एग्जाम में भी पूछा जा चुका है, यूपी पीसीएस के एग्जाम में भी, इसको आप लोग आईएएस पीसीएस जानते हैं ना, तो यूपी पीसीएस का एग्जाम जो होता है कुछ साल पहले यही क्वेश्चन पूछा गया था कि north south east west corridor कहां पर इंटरसेक्ट होता है। अब सोचिए आप लोगों को ये चीज यहां पढ़ाई जा रही है class 10th में और वो यहां पूछी जाती है यूपी पीसीएस में। कितना इंपॉर्टेंट है कि आप लोग अभी से इन चीजों को अच्छा अच्छे से पढ़ें। अगर आपका एम है कि आप बाद में सिविल सर्विसेज की एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं, आईएएस की तैयारी करना चाहते हैं, तो बच्चों ये आपको यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट है, आप अभी से एसएसटी को अच्छे से पढ़िए। देखिए आपके सामने है, मैं कुछ झूठ नहीं बोल रहा हूं। अगर आपको लग रहा है go and type on the Google, वहां पर आपको एक क्वेश्चन मिल जाएगा पीसीएस का पूछा हुआ, यही सेम क्वेश्चन, ठीक है। तो बेसिकली ये जो है यहाँ पर इस तरह से ऐसे ये रोड ट्रैवल करती है, ऐसे जाती है, this travels like this way, और ये ऐसे झांसी से ऐसे निकलती है, ठीक है, और फिर इधर से जाती है, that travels like this, Bhopal, Nagpur, Hyderabad, Bangalore and it reaches till Kanyakumari. तो ये जो पॉइंट है, this point, this point is nothing but Jhansi. I hope ये पॉइंट आपको यहाँ क्लियर हो गया, ठीक है। तो अब ये वाला पोर्शन आई गेस आपको एकदम यहाँ से एकदम पक्का क्लियर हो गया। चलिए moving on to the next. अब मैं बात करता हूं, देखिए एक कैटेगरी हो गई गोल्डन क्वाड्रिलेटरल की, दूसरी हो जाती है national हाईवेज की। जरा देखिएगा, national हाईवेज की बात करने जा रहा हूं मैं अब। अब आपको पता है कि हमारे कंट्रीज में बहुत सारे national हाईवेज हैं, बहुत सारे national हाईवेज हैं। तो जो national हाईवे होते हैं ये बेसिकली क्या होते हैं, ये हमारी प्राइमरी रोड्स है देश की, प्राइमरी एकदम रोड्स हैं, सबसे मेन रोड्स हमारी यही होती है। तो national highways it's a primary road system. और इंपॉर्टेंटली, इंपॉर्टेंटली अगर बात करूं कि national हाईवेज जो बाहर देश के हैं, पर सुना होगा आपने N H one, N H two, N H ten, एक पिक्चर बनी थी एन एच टेन करके, national हाईवेज टेन, तो national हाईवेज को नंबर दे दिया गया है, ठीक है, ये national हाईवे वन है, ये national हाईवे टू है, ऐसा नंबर दे दिया गया है। तो national हाईवेज की बात करूं अगर आपसे मैं, तो इसको कौन बनाता है और कौन मेंटेन करता है? तो national highways laid and maintained, कौन ले कर रहा है, कौन मेंटेन कर रहा है? लेड एंड मेंटेन्ड बाय, कौन कर रहा है इसको ले maintain? It is by central public works department, CPWD, central public works department. ठीक है, फुल फॉर्म लिख लीजिए इसका, यहां लिख दे रहा हूं, सेंट्रल पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट। ठीक है, तो यही इसका काम होता है सीपी, सीपीडब्ल्यूडी का, कि यही मेंटेन करता है और यही इसको ले डाउन करता है। ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं आपको बताऊं तो एक शेर शाह सूरी के नाम सुना होगा आपने, हिस्ट-, मेडिवल हिस्ट्री का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट राजा है शेर शाह सूरी, सूर डायनेस्टी का था। तो शेर शाह सूरी ने एक रोड कंस्ट्रक्शन कराया था, ठीक है, और उसी रोड कंस्ट्रक्शन को आज हम लोग जो दिल्ली से लेकर अमृतसर के बीच में हाईवे बना हुआ है उसको हम लोग बोलते हैं एन एच वन, वेरी इंपॉर्टेंट। तो शेर शाह सूरी ने करवाया था ये, शेर शाह सूरी, और ये जाता है अमृतसर से, अमृतसर से दिल्ली के बीच में चलता है, इसी को हम लोग बोलते हैं एन एच वन। आई होप ये चीज आपको यहां क्लियर हो गई। ठीक है, शेर शाह सूरी का ये शेर शाह सूरी मार्ग बोलते हैं एक्चुअली, क्योंकि शेर शाह सूरी ने बनवाया था, अमृतसर से दिल्ली वो चलता है, एन एच वन कहा जाता है। तो आई होप ये आपको क्लियर हो गया होगा। ठीक है, क्या लिखा हुआ है? National highways in India are a network of trunk roads owned. अब इसको ओन कौन करता है? काम तो करता है इसमें सीपीडब्ल्यूडी, लेकिन ये किस मंत्रालय के अंदर आता है हिंदुस्तान की? It is under ministry of road transport and highways. ये मिनिस्ट्री का नाम है जिस मंत्रालय के अंदर ये चलता है। ठीक है, नितिन गडकरी जी हमारे आजकल ministry of road transport and highways के यहाँ पर देखने वाले का-, कार्यकाल देख रहे हैं। तो इसको शॉर्ट में बोलते हैं हम लोग, शॉर्ट में कहा जाता है ministry of road transport and highways, ऐसे लिखा जाता है इसको।
आई होप ये आपको क्लियर हो गई चीज। आगे देखिए, it is constructed by the National Highway Authority of India. अगर आप जाएंगे रोड से ट्रैवल करिए तो आपको इस पर्टिकुलर बॉडी का नाम आपको हर टोल प्लाजा पे मिल जाएगा। हर टोल प्लाजा आपको देखोगे टोल्स मिलते हैं ना, टोल्स पे वो लिखा होगा कि किसका, किसकी तरफ से है ये, that is NHAI, that is National Highway Authority of India. अगर मैं एनएचएआई की बात करूं कि ये National Highways Authority of India क्या है, तो बच्चों ये एक नोडल एजेंसी है, यानी सबसे बड़ी एजेंसी है जिसका काम क्या है, किस काम के लिए रिस्पॉन्सिबल है कि ये बिल्ड करेगी, ये अपग्रेड करेगी, ये मेंटेन करेगी। क्या चीज? जितने भी हमारे national हाईवेज हैं देश के, national हाईवेज नेटवर्क को ये बिल्ड करेगी, ये अपग्रेड करेगी। और ये जो एनएचएआई है, that is National Highways Authority of India, ये आप देखोगे it is working under Ministry of Road Transport and Highways. ये आपको यहां लिखा हुआ है Ministry of Road Transport and Highways. तो आपको एनएचएआई के बारे में पता चल गया, आपको ये पता चल गया national हाईवेज कौन ले कर रहा है, कौन उसको मेंटेन कर रहा है, किस मिनिस्ट्री के अंदर वो आता है, एनएचएआई क्या होता है, एनएच वन के बारे में पता चल गया, ठीक है ना। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं। अब इसमें एक बात और रह गई है, ये देखिए आप क्या लिखा हुआ है। अब यहां अगर मैं आपको बताऊं, in India national highways are at grade roads whereas expressways are controlled access highway. Very very important, ये कंट्रोल्ड एक्सेस हाईवेज होते हैं। जबकि कौन कौन से, अगर मैं बात करूं एक्सप्रेसवेज की, तो एक्सप्रेसवे मतलब जैसे अगर आपने सुना होगा Agra expressway, Yamuna expressway UP के अंदर, ठीक है, दिल्ली को कनेक्ट करता है आगरा से और लखनऊ कनेक्ट करता है यहां पर दिल्ली से, ठीक है, दीज टू एक्सप्रेस। तो ये एक्सप्रेसवे जो होते हैं ये क्या है, ये कंट्रोल्ड एक्सेस हाईवेज है, ठीक है, जहां पर आप जब इन हाईवेज में घुसते हैं तो उनके एंट्रेंस और एग्जिट पर आप देखेंगे वो कंट्रोल किया जाता है with the use of ramps. Ramp बने होते हैं, उस पर रैम्प पे चढ़ के, मतलब नॉर्मल रोड जा रही होती है, फिर एक रोड सामने निकल जाती है, बाकी रैम्प चढ़ जाता है ऊपर और फिर वो दूसरा एक्सप्रेसवे स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। ग्रेटर नोएडा में आप जाएंगे तो दिल्ली में, दिल्ली के बताऊंगा, दिल्ली में तो दिल्ली से अगर आप, अगर आप रहते हैं ग्रेटर नोएडा में, तो ग्रेटर नोएडा में very close to this Pari Chowk you will find वहीं से ऊपर एक्सप्रेसवे शुरू हो जाता है, ठीक है। तो रैम्प बना हुआ है वहां पर, तो they are controlled by the use of ramps that are incorporated into design of the expressway. तो एक्सप्रेसवे के डिजाइन में, लेकिन national हाईवेज में ऐसा कुछ नहीं है। National highways are at grade roads, ठीक है, नॉर्मल रोड्स होती है वैसे होते हैं। तो बेसिक डिफरेंस होना चाहिए ना कि what is difference between national highways and expressways. तो एक्सप्रेसवेज आपको ये सब चीजें मिल देखती है। एक्सप्रेसवे में आजकल क्या हो गया कि स्पीड का लिमिट भी रख देते हैं, ठीक है। और एक्सप्रेसवे अगर आपने ट्रैवल किया होगा, बड़े शानदार होते हैं आपको, मतलब, मतलब इनफैक्ट एक आध बार तो न्यूज़ ये भी आई थी कि फॉर अर्जेंट बेसिस पे, शायद मुझे यहाँ तक याद आ रहा है, एक फ्लाइट की लैंडिंग भी करा दी गई थी एक्सप्रेसवे पे।
तो इतनी सपाट रोडें होती हैं, फैसिलिटी बहुत अच्छी होगी, पुलिस फैसिलिटी होती है, जगह जगह पुलिस मिलेगी आपको, पेट्रोल पंप्स बहुत मिलेंगे अगल बगल आपको, और सब चीज़ें रेस्टोरेंट्स होंगे, वो सब बहुत रेगुलराइज होंगे प्रॉपर तरीके से, बहुत साफ सुथरे, सब चीज़ें बहुत बेहतरीन होती है एक्सप्रेसवे पे, ठीक है। तो ये चीज़ आपको यहाँ थोड़ा याद रखना है। तो हमारे दो हो गए, अब हम बात करते हैं moving on to the next, लेकिन उससे पहले हाँ चलिए moving on to the next, अब हम बात करेंगे यहाँ पर स्टेट हाईवेज की। State highways very very important. अब देखिए स्टेट हाईवेज की आपसे बात करूं मैं तो क्या होते हैं स्टेट हाईवेज, देखिए ये दिखेगा नहीं, देखिए स्टेट हाईवेज, अब जैसा कि नाम से पता चल रहा है, जैसा कि नाम से पता चल रहा है कि स्टेट हाईवेज आपको देखने को मिलेगा कि वो रोड्स जो लिंक करती हैं स्टेट के कैपिटल को with the other different headquarters, उसको हम बोलते हैं स्टेट, स्टेट हाईवेज, ठीक है, समझ में आ गया। मतलब रोड्स लिंकिंग कौन किसको लिंक कर रहा है, द रोड्स बेसिकली लिंक करती हैं जो स्टेट की कैपिटल को विद डिफरेंट हेडक्वार्टर्स, उसको हम बोलते हैं स्टेट हाईवेज, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट हो गया स्टेट हाईवेज, रोड्स लिंकिंग, क्या लिंक कर रहा है roads, roads linking state capital, state की कैपिटल को लिंक कर दे अगर अदर हेडक्वार्टर से, तो वो हमारा स्टेट हाईवे हो जाएगा, ठीक है। स्टेट हाईवेज क्लियर हो गया। Moving on to the next, अब हम बात करेंगे यहां पर, अभी मैं इस पे वापस आता हूं आपके लिए। अब आता है यहां पर देखिए डिस्ट्रिक्ट रोड्स क्या होती हैं। तो अब डिस्ट्रिक्ट रोड्स की बात करते हैं। देखिए अब जैसा नाम से पता चल रहा है बच्चों, इसमें क्या ही समझाना है। national हाईवेज में आपको आपने देखा, स्टेट हाईवेज में देखा आपने, ठीक है ना। अब स्टेट हाईवेज में मैंने आपको बताया वो रोड जो लिंक कर रही है स्टेट की कैपिटल को, तो स्टेट का हाईवे हो गया। डिस्ट्रिक्ट रोड क्या होगा, वो रोड जो डिस्ट्रिक्ट को कनेक्ट करती हो, that is district roads, simple. वो रोड है जो डिस्ट्रिक्ट को, एक डिस्ट्रिक्ट के हेडक्वार्टर को दूसरे डिस्ट्रिक्ट के हेडक्वार्टर से कनेक्ट कर रही हो, अदर प्लेसेस है। देखिए भाई डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर है, कोई डिस्ट्रिक्ट का कहीं हेडक्वार्टर है, ठीक है, उस जगह से अगर वो रोड किसी दूसरे हेडक्वार्टर तक कनेक्ट कर रही है या फिर और अदर प्लेसेस तक कनेक्ट कर रही है, अदर प्लेसेस, उस डिस्ट्रिक्ट के अदर प्लेसेस तक भी कनेक्ट कर रही है, तो वो भी हमारी डिस्ट्रिक्ट रोड्स की कैटेगरी में आएगी। ठीक है, डिस्ट्रिक्ट रोड क्लियर हो गया। अब आता है अदर रोड्स। अच्छा, इंपॉर्टेंटली डिस्ट्रिक्ट रोड को कौन मेंटेन करता है? They are maintain by the Zila Parishad. Very very important, please लिख लीजिए, मेंटेन्ड बाय जिला परिषद। ठीक है, अब हम बात कर रहे हैं अदर रोड्स की, इसलिए मैंने आपको ये यहाँ पिक्चर लगाया है अदर रोड्स को बेसिकली अच्छे से डिस्कस करने के लिए। देखिए जरा, अब मैं आपसे बोलूं अगर अदर रोड्स के बारे में, अदर रोड्स, तो वो बाकी सारी रोड्स जो कनेक्ट करती हैं रूरल एरियाज को विद दी सिटीज, उसको बोलेंगे हम लोग अदर रोड्स की कैटेगरी में आता है। ठीक है, rural areas, rural areas and villages with towns and cities, ये होती है रूरल एरियाज एंड विलेजेस को कनेक्ट कर दे विद सिटीज, तो उसको हम बोलते हैं, वो हम आई, आई अदर रोड की कैटेगरी में आती है। अब यहाँ पर सरकार ने क्या किया हुआ है बच्चों, सरकार ने एक स्कीम चलाई है जिसको बोला जाता है प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना। अब ये एक स्कीम है जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की चलती है, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना। ग्राम मतलब हो गया गांव से, तो प्रधानमंत्री ग्राम और सड़क योजना, यानी यहाँ बेसिकली गवर्नमेंट जो है वो सड़कें बना रही है ग-, गांव तक, रूरल एरियाज तक, विलेजेस तक। उससे क्या होगा, डीप डाउन तक इंटीग्रेशन हो पाएगा, गांव से हमारी कनेक्टिविटी बढ़ पाएगी, क्योंकि मेनली तो गांव है ना हमारे लिए भाई, फसल, अनाज, एग्रीकल्चर सब गांव में होता है, सब रूरल एरियाज में होता है या विलेजेस में होता है। तो हमारे लिए जरूरी है कि उन एरियाज में बहुत अच्छी रोड कनेक्टिविटी हो। उसके लिए सरकार ने यहाँ पर क्या किया है कि प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना की यहाँ पर शुरुआत करी है। और उसका बेसिक ऑब्जेक्टिव क्या है, क्या है इसका basic objective? To provide good all weather, बहुत इंपॉर्टेंट है, ऑल वेदर रोड कनेक्टिविटी होनी चाहिए। यानी ऐसा नहीं होना चाहिए कि पानी बरस गया तो पता पड़ा रोड बह गई। ऑल वेदर रोड कनेक्टिविटी, ये इसका बेसिक ऑब्जेक्टिव है कि हम रोड कनेक्टिविटी पहुंचाएं ऑल वेदर टू कहां पर, अनकनेक्टेड विलेजेस, जो विलेजेस कनेक्टेड नहीं है उन तक हम लोग यहां पर रोड की कनेक्टिविटी पहुंचाएं। ये है हमारी प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना। तो आपसे पूछ सकता है प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना क्या है, तो आप लिखोगे it is a scheme of the government of India according to which a plan has been made. कैसा प्लान है? To provide good all weather road connectivity to unconnected villages. जितने भी चीजों को मैंने अंडरलाइन किया है वो कीवर्ड है। पहला कीवर्ड है ऑल वेदर, ऐसा नहीं होना चाहिए कि बारिश आए तो रोड बह जाए, इतना खराब क्वालिटी का डामर डाल दिया। दूसरा ऑल वेदर क्या, रोड कनेक्टिविटी, कहां पर, अनकनेक्टेड विलेजेस से लिए। ये है हमारा ही प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना, ठीक है। एक तो ये याद रखना है। अब एक चीज और बची है, दैट इज बॉर्डर रोड्स क्या होती हैं। तो देखिए बॉर्डर रोड्स मतलब वो रोड्स जो बॉर्डर्स को कनेक्ट कर रही हो, चाहे वो पाकिस्तान बॉर्डर हो, चाहे फिर वो आपका चाइना का बॉर्डर हो, तिब्बत का बॉर्डर हो या बांग्लादेश का बॉर्डर हो। तो बेसिकली क्या है कि बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन एक यहां पर एक यहां पर बॉडी है, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन, देखिएगा जिसको हम लोग बोलते हैं ब्रो, आप लोगों के टर्म में ब्रो बोलते हैं ना, हाय ब्रो, हेलो ब्रो, तो ये ब्रो वाला ब्रो नहीं है ब्रो, क्योंकि ये है अपना बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन वाला ब्रो, ठीक है। तो ये ब्रो का काम क्या है, ये बेसिकली डेवलप करता है और मेंटेन करता है क्या, रोड्स को। कौन से रोड्स को, कौन से रोड के नेटवर्क को, वो रोड के नेटवर्क को जो बॉर्डर एरियाज पे काम करते हैं, बॉर्डर एरियाज को कनेक्ट करते हैं और अपने फ्रेंडली नेबर्स उनको कनेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो रीड कर लीजिए, border road organisation BRO develops and maintains road networks in India's border areas. नाम से पता चल रहा है बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन एंड भाई एक तो border areas and friendly neighbouring countries. इसका मतलब ये है कि क्या ये देश के बाहर भी रोड बनाती है? बड़ा सवाल निकल के आ गया, क्योंकि यही चीज लिखा हुआ है कि border road organisation develops and maintains roads network in India's border areas. या तो बॉर्डर एरिया पे काम करेगी या फिर friendly neighbouring countries, friendly neighbouring countries में काम कर सकती है क्या, देखते हैं अभी। अच्छा, बाकी एरिया में कौन बना रहा है, मैंने आपको बता दिया NHAI, national highway authority of India. लेकिन बॉर्डर्स के लिए एनएचएआई नहीं बनाता है, please remember this thing. Border roads के लिए national highway authority of India नहीं बनाएगा, उसके लिए बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन है, नाम से याद रखिएगा, ठीक है। तो ये जो देखिए जो ब्रो है, basically BRO border road organisation, ये क्या कर रहा है कि इसने 19 स्टेट्स और 3 यूटीज में आप देखेंगे तो उसने अपना काम यहां किया है। Andaman and Nicobar, Jammu and Kashmir UT हो चुका है अब, एंड लद्दाख एक और यूटी हो गया। आई होप कि पता होगा आपको, पहले जम्मू एंड कश्मीर एक स्टेट था, उसको स्टेट का दर्जा खत्म करके उसको एक यूनियन टेरिटरी बना दिया गया। तो उस जम्मू एंड कश्मीर से दो यूनियन टेरिटरीज निकल के आए हैं, एक हो गया कश्मीर का यूनियन टेरिटरी और एक हो गया लद्दाख, ठीक है, याद रखिएगा इस चीज को। तो बेसिकली यहां पर ये तीन यूटीज को भी यहां पर काम करेगा, अंडमान एंड निकोबार हो गया, जम्मू कश्मीर हो गया यूटी और लद्दाख हो गया। एंड जो मैं आपसे कह रहा था ना, क्या ये अपने देश के बाहर भी रोड बनाएंगे? यस, देखिए क्या लिखा हुआ है, एंड नेबरिंग कंट्रीज में भी उन्होंने यहां पर रोडें बनाई हैं, जैसे कि अफगानिस्तान, भूटान, म्यांमार एंड श्रीलंका। तो ये हमारे चूंकि फ्रेंडली कंट्रीज हैं तो इस बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने यहां पर भी रोड्स का कंस्ट्रक्शन किया है।
Apart from that border road organisation क्या करता है कि जब ये अलग अलग स्टेट्स में काम करता है, मैंने बताया ना 19 स्टेट्स में काम चलता है ब्रो का, ये लिखा हुआ है 19 स्टेट्स, तो 19 स्टेट्स में जब ये काम करते हैं तो इनके अलग अलग नाम होते हैं प्रोजेक्ट्स के, ठीक है। जैसे कि देखिए कि जब ये काम करते हैं, फॉर एग्जाम्पल देखिए अरुणाचल प्रदेश में, तो अरुणाचल प्रदेश में इनके प्रोजेक्ट का नाम होता है अरुणांक, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, ये अरुणाचल प्रदेश में काम कर रहे होंगे, अरुणाचल प्रदेश, तो वहाँ जब ये सड़कें बनाते हैं, कोई भाई जरूरी थोड़ी सड़कें बना रहे हो, हो सकता हो कोई दो सड़कों को कनेक्ट कर रहे हो या कोई ब्रिज, कोई ब्रिज बना रहे हो, तो वो भी काम करते हैं बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन। तो जैसे अब ये अरुणांक, जब ये अरुणाचल प्रदेश में काम करते हैं तो इनका प्रोजेक्ट का नाम होता है अरुणांक, ठीक है। तो बेसिकली इनके 18 प्रोजेक्ट्स हैं जिसमें से अभी 17 जो है उन पे काम चल रहा है, जैसे अरुणांक हो गया, बीकॉन हो गया, ब्रह्मांक, चेतक, दंतक, हिमांक, ठीक है, हिरक, दीपक, पुष्पक, नाम देख रहे हैं आप, संपर्क, सेतुक, ठीक है, ये अभी काम नहीं कर रहा है, सेवक, शिवालिक, वेरी इंपॉर्टेंट, स्वास्तिक, उदायक, वर्तक, विजयक एंड सेला टनल। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है सेला टनल, अभी रिसेंटली ये सेला टनल न्यूज में भी थी, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है सेला टनल भी, ये भी न्यूज में था, अरुणांक भी न्यूज में जाता है बार बार, ठीक है। इनफैक्ट ये है जो उदायक वर्तक प्रोजेक्ट वार्तक चला था अभी रिसेंटली, उस पर इंपॉर्टेंट है ये। तो ये सब चीज़ें जो हैं ये बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के नाम हैं प्रोजेक्ट्स के, जो अलग अलग स्टेट में चलते हैं। आप लोगों का काम ये है कि आप लोग मुझे अब गूगल करके बताइए, जरा कमेंट में लिखिएगा कि कौन सा प्रोजेक्ट किस स्टेट में चलता है। जैसे मैंने आपको उदाहरण दिया, अरुणांक चलता है अरुणाचल प्रदेश में। Now let me know about the other states, जो नहीं पता चलेगा उसका मैं आपको बता दूँगा, ठीक है। चलिए moving on to the next border. जब ब्रो हो गया, अब क्या बचता है? अब बचता है एक classification that is metalled and unmetalled roads का। तो यहाँ तो अपना ही लेक्चर खत्म हो रहा है, ठीक है, लेकिन आपको बता देता हूं, देखिए एक क्लासिफिकेशन और है और वो है मेटल्ड रोड्स का। मेटल्ड रोड्स का मतलब वो रोड्स होती हैं, भाई देखिए ऐसे लिख देता हूं आपको, एक क्लासिफिकेशन ऐसे कर देते हैं रोड्स। तो एक क्लासिफिकेशन कैसे हो रहा है, एक तो है अपनी मेटल्ड रोड्स, मेटल रोड्स, और दूसरी है अपनी अनमेटल्ड रोड्स, अनमेटल्ड रोड्स, ठीक है। अब ये जो मेटल रोड्स हैं ये कौन सी होती हैं, जहाँ पर प्रॉपर सीमेंट एटसेट्रा का काम हुआ होता है, सीमेंट की बनाई हुई होती हैं, that is a metalled road. I hope ये आपको क्लियर होगा, ठीक है। और अगर मैं बात करूँ अनमेटल्ड रोड्स की, तो मतलब जहाँ पर सीमेंट का यूज नहीं हुआ है, वो नॉर्मल रोड्स हैं, और ये रोड्स बेसिकली रेनी सीजन में खास तौर से, रेनी सीजन में ये रोड एकदम क्या होती हैं, बर्बाद हो जाती है, चलने लायक नहीं बचती हैं। इसको हम लोग बोलते हैं अनमेटल रोड्स। हमारे यहाँ बहुत, अगर आप जाते हैं, जो लोग हिमालयन, आप लोगों ने सुना होगा उनके बारे में, जो लोग हिमालयन बाइकर्स होते हैं वो जाते हैं लाहौल स्पीति तक। लाहौल स्पीति, वहाँ की आप रोड्स देखिए, अनमेटल्ड रोड्स हैं, मोटर रोड्स हैं, वो मोटर रोड हो गई यहाँ पर, एकदम मोटरेबल है, मतलब एक रोड होनी चाहिए मोटरेबल, मोटर जा तो सके यहाँ पर, ठीक है। तो ये सब क्लासिफिकेशन है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है रोड्स को लेकर। तो हमारा ये बेसिकली जो पूरा एस्पेक्ट था जो हमको रोड्स के बारे में पढ़ना था वो यहाँ पूरा हो गया। और मेटल रोड्स और अनमेटल रोड्स के बारे में इतना ही जानकारी आपके NCERT में भी दिया है, इससे ज़्यादा दिया नहीं है। तो I hope ये चैप्टर आपके लिए एकदम क्लियर हो गया होगा, इसमें और कुछ चीज़ें हैं नहीं, ठीक है। ठीक है, चलिए फिर अगर अगले क्लास में जो है हम लोग नेक्स्ट क्लास से हम लोग रेलवेज के बारे में पढ़ेंगे और पाइपलाइन देखेंगे, वाटरवेज भी देखेंगे और एक लेक्चर में हम लोग फिर एयर ट्रांसपोर्ट को भी कवर कर लेंगे। तो आज मैंने खाली आपको स्लो इसलिए चलाऊं ताकि आपको ये फील करा सके, स्टार्टिंग लेक्चर में जो आपको बताया था बार बार कि रोड ट्रांसपोर्ट कितना इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, मैंने मैक्सिमम टाइम आपको उसी में डिवोट किया है। ट्रांसपोर्ट का इंपॉर्टेंस आपको समझ में आना चाहिए, ठीक है। चलिए ठीक है, फिर अगली क्लास में मिलते हैं। Till then take care, have a great day.
पढ़ाई करते रहें। All the very best.